हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं rohitash kumar एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करता हूं। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए ताकि जैसे ही कोई नया वीडियो अपलोड किया जाएगा उसका आपके पास नोटिफिकेशन आएगा और आप किसी भी इम्पोर्टेंट वीडियो से वंचित नहीं रहेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे international relations के बारे में, जिसके अंदर हम इंडिया चाइना रिलेशंस के बारे में डिटेल से डिस्कस कर रहे हैं। अभी जो इंडिया चाइना का रिलेशंस है उसके अंदर हमने बेसिक जो डिटेल थी चाइना के सोसाइटी की उसके बारे में पढ़ा था और जो डोकलाम डिस्प्यूट है उसके बारे में पढ़ा था। ठीक है, तो दो तीन वीडियोस जो अपलोड किए जा चुके हैं वो इंडिया चाइना रिलेशंस के हैं। और अभी जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो आता है South China sea dispute. ठीक है, तो इसके बारे में भी हम डिटेल्स डिस्कस करेंगे। फिर इसके अंदर और जो इंडिया और चाइना का जो इकोनॉमिक रिलेशंस है वो कैसे हैं, और ONGC dispute, oil and natural gas corporation का भी डिस्प्यूट जो है उसके बारे में भी डिटेल से डिस्कस करेंगे। होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा और अगर ये वीडियोज़ आपको अच्छे लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और फ्यूचर में आने वाले वीडियोज़ के बारे में अगर आपको अपडेट रहना है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी साथ में ज़रूर दबाएं। और ये वीडियोज़ उन सभी के लिए यूज़फुल हैं जो SSC, UPSC या फिर किसी state civil services exam की प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर ऐसा कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम जिसके अंदर ये अपने international relations से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनके लिए वीडियोज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। आप हर एक वीडियो जो को बड़े ध्यान से देखिए। ठीक है, अगर उसके बावजूद भी अगर आपके कोई कंसेप्ट क्लियर नहीं हो रहा है या कोई डाउट रह जाती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए या फिर डिस्क्रिप्शन के अंदर नीचे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, आप वहाँ पे भी अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं, अपने डाउट बता सकते हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो।
अब South China sea dispute करने से पहले हमें थोड़ी सी डिटेल जाननी होगी कि साउथ चाइना सी है क्या, उसकी इम्पोर्टेंस क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए साउथ चाइना सी की इम्पोर्टेंस क्या है। तो साउथ चाइना सी के अंदर अगर बात करें तो इसकी एक स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस है, जिसकी क्यों, क्योंकि इसकी लोकेशन बहुत अच्छी है, क्योंकि ये चारों तरफ जैसे इंडियन ओशियन और पैसिफिक ओशियन, हिंद महासागर और जो प्रशांत महासागर है उसको कनेक्ट करता है, उसके बीच में एक लिंक की तरह काम करता है ये साउथ चाइना सी। किसके थ्रू ये कनेक्ट किया जाता है? ये स्ट्रेट ऑफ मलक्का, जो मलक्का स्ट्रेट है, मलक्का जल संधि है, उसके तहत, और ये जो हिंद महासागर और प्रशांत महासागर है ये दोनों आपस में जुड़ते हैं। ठीक है, तो साउथ चाइना सी से। ठीक है, अब इसका स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस होने के साथ साथ इसका जो सिग्निफिकेंट जियोपॉलिटिकल वाटर बॉडी के रूप में भी ये काम करता है। कैसे एक ये सिग्निफिकेंट वाटर बॉडी के रूप में कैसे काम करता है कि जो United Nations Conference on Trade and Development, जिसको हम अंकटाड कहते हैं शॉर्ट में, अंकटाड ने बताया है कि जो ग्लोबल शिपिंग पास होते हैं वो वन थर्ड टोटल का वन थर्ड इस साउथ चाइना सी से और पास होता है, ठीक है। मतलब जो कि ट्रेड का ट्रिलियंस लगभग हम कह सकते हैं कि यहाँ से कैरी किया जाता है। तो एक ट्रेड के पॉइंट ऑफ व्यू से भी यह साउथ चाइना सी बहुत इम्पोर्टेंट है, ओके। फिर अगर बात करें तो यहाँ पे जो डाइवर्सिटी है वो हाई बायोडाइवर्सिटी है, और फिर फिशरीज़ भी यहाँ पे अवेलेबल है, और वाटर रिसोर्सेज जो अलग अलग है वो भी यहाँ पे प्रेजेंट है। तो ये कुछ सिग्निफिकेंस है इस साउथ चाइना सी की, जिसकी वजह से यह इम्पोर्टेंट हो जाता है और हर एक कंट्री इसके ऊपर अपना जो अधिकार है वो जमाना चाहता है, इसको ऑक्यूपाई करना चाहता है। तो इसी पर्पज से चाइना भी इसको ऑक्यूपाई करने की कोशिश कर रही है। तो देखिए डिस्प्यूट क्या है, सबसे पहले साउथ चाइना सी को देखिए कि ये इसकी लोकेशन क्या है। चाइना के जस्ट नीचे ये चाइना है ऊपर, ठीक है, और चाइना के नीचे मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, ऊपर चाइना, ठीक है, ये वियतनाम है, और ये इधर मलेशिया हो गया, और ये ब्रूनी है यहाँ पे, और ये है फिलीपींस। इन कंट्रीज से और ये साउथ चाइना सी घिरा हुआ है, ठीक है, चारों तरफ ये है, इसके चारों तरफ कौन कौन सी कंट्रीज होगी, वियतनाम, मलेशिया, ब्रूनी, फिलीपींस। अब देखिए यहाँ पे है पारासेल आइलैंड, ओके, और ये है स्पार्टले आइलैंड, और ये है स्कारबोरो आइलैंड, ये तीन आइलैंड है। अब चाइना ने किया क्या कि इन पारासेल, स्पार्टली और स्कारबोरो आइलैंड को ऑक्यूपाई कर लिया है, ओके। अब ये ऑक्यूपाई क्यों किया है, ये क्यों किया गया था, किस बेसिस के ऊपर इनको ऑक्यूपाई किया गया था, इसके बारे में हम अब डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले देखिए ये जो पारासेल आइलैंड है ये वियतनाम के इकोनॉमिक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के अंतर्गत आता है। ये देखिए ये वियतनाम कंट्री, ये पारासेल आइलैंड, तो ये इसके एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के अंदर आ गया, मतलब 200 नॉटिकल माइल्स के अंदर ये पारासेल आइलैंड है वियतनाम के, ओके, जहाँ पे इनको कुछ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ करने की छूट होती है। इन जोन्स के बारे में हम डिटेल से डिस्कस करेंगे बाद में, इसके लिए मैं एक स्पेशल वीडियो अलग से डाल दूंगा कि ये जोन्स होते हैं और कौन-कौन सी इसके अंदर परमिशन होती है, ठीक। तो ये जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है इसके अंदर कुछ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ की छूट होती है, कुछ जो मैरीटाइम सिक्योरिटीज़ है उसको मेंटेन किया जाता है इसके थ्रू, तो ठीक है। तो वियतनाम के और एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के अंतर्गत पारासेल आइलैंड आता है। फिर ब्रूनी के इकोनॉमिक आई ये जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है इसके अंतर्गत आता है स्पार्टले आइलैंड, ठीक है। और फिलीपींस के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के अंतर्गत आता है स्कारबोरो आइलैंड, ओके। लेकिन इन तीनों को और चाइना ने ऑक्यूपाई कर लिया, ओके। तो ये मेनली ऑक्यूपेशन। अब देखिए डिस्प्यूट क्या है।
अब है तो ये तीनों इनके एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के अंदर, लेकिन चाइना ने ऑक्यूपाई कर लिया तो ये एक डिस्प्यूट अराइज हो गया इन कंट्रीज़ के बीच में। ओके, तो अब देखिए समझिए, ये कुछ डाटाज लिखे गए हैं, कुछ स्टेटमेंट हैं, ये आप इनको ध्यान से देखिए। आप चाहें तो इनका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए क्योंकि कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है इसके अंदर। तो सबसे पहले लाइन देखिए, China has occupied Paracel Island, Spratly Island and Scarborough Island which are in exclusive economic zone of Vietnam, Brunei and Philippines respectively. ये हम डिस्कस कर चुके हैं। फिर नेक्स्ट स्टेटमेंट कह रहा है कि चाइना ने यहाँ पे अपनी जो मिलिट्री है वो इस्टेब्लिश करना शुरू कर दिया है इस एरिया को और मिलिट्राइज करना शुरू कर दिया है। कौन कौन से को? ये जो आइलैंड वाला रीजन है, पाया पारासेल आइलैंड, स्कारबोरो और ये जो स्पार्टली है, यहाँ पे अपनी मिलिट्री स्टेब्लिश करने की कोशिश की है और यहाँ पे अपनी मिलिट्री स्टेब्लिश से कर रहे हैं, ठीक है। तो अब ये यहाँ पे अगर अपना मिलिट्री बेस तैयार कर लेंगे तो, तो ये क्या है, ये यूएन क्लोज का और वॉयलेशन है, ठीक है। ये यहाँ पे यूएन क्लोज है, यूएन सी एल ओ एस है, ठीक है। आप ये एल ओ एस ही लिखा है यहाँ पे, तो आप सी एल ओ एस कर लीजिए। इसका मतलब क्या होता है, United Nations Convention on Law of Sea. ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जिसके बारे में हम डिटेल से डिस्कस करेंगे बाद में। ओके, एक बार एक नाम सुन लीजिए आप सीधा ही कि यूएन क्लोज का ये वॉयलेशन है, उसका ये उल्लंघन करता है, ठीक है। तो अब देखिए 2009 में क्या हुआ, चाइना ने एक दो डिप्लोमेटिक नोट्स इशू किए थे, ओके, जिसके अंदर और वो क्लेम करते हैं कि साउथ चाइना सी का जो टोटल है उसका 80% पार्ट है हमारा है। ये क्लेम कौन करता है, चाइना। ओके, किसके थ्रू क्लेम किया जाता है कि एक नाइन डैश लाइन के थ्रू। देखिए इस मैप को देखिए, ये जो डैश आपको दिख रहे हैं, ये जो डैश आपको दिख रहे हैं ये नाइन डैश है, ठीक है। ये, ये one two three four five six seven eight, एक इधर नाइन है, ठीक है। ये नाइन डैश है, इसके थ्रू चाइना और क्लेम करता है, ठीक है, कि ये हमारे नाइन डैश से लाइन के अंदर आता है और ये जो नाइन डैश के अंदर एरिया आता है ये हमारा है। ओके, तो नाइन डैश लाइन थ्योरी के तहत और चाइना के द्वारा इस साउथ चाइना सी के 80% पार्ट, पार्ट पे और क्लेम किया जाता है। ओके, अब ये क्या है, अगर चाइना इसको ऐसे ही क्लेम कर देगा तो ये क्या international freedom of navigation and transportation का ऑब्स्ट्रक्शन है। ओके, और इसकी वजह से क्या होगा, अब मान लो चाइना अब एक सुपर पावर है तो ये इसको अगर ऑक्यूपाई कर लेता है तो अदर जो ग्लोबल सुपर पावर है वो भी इसको ऑक्यूपाई करने की कोशिश करेगा, तो एक ग्लोबल सुपर पावर्स के बीच में क्लेश उत्पन्न होने की जो स्थिति है वो बन जाएगी। ओके, फिर 2013 के अंदर बात करें तो फिलीपींस ने और ये जो इश्यू था अपने जो फिलीपींस का कौन सा आइलैंड है, स्कारबोरो आइलैंड, जिसको चाइना ने ऑक्यूपाई किया है, उसके रिगार्डिंग और एक इश्यू है वो रेज किया था। कहाँ पे? एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, permanent court of arbitration P S P C A, यहाँ पे और फिलीपींस ने अपना इस इश्यू को रेज किया कि चाइना ने और हमारे इस स्कारबोरो आइलैंड को ऑक्यूपाई कर लिया है। तो अब परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने क्या किया कि ये जो इस इश्यू के ऊपर वर्डिक्ट दिया वो फिलीपींस के फेवर के अंदर दिया था, ठीक है। लेकिन चाइना ने और इस वर्डिक्ट को मानने से मना कर दिया कि हम इस प्रकार के किसी भी वर्डिक्ट को नहीं मानते। ओके, तो ये क्या है, अगर चाइना का इस प्रकार से मना करना कि ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का डिसरेस्पेक्ट है, ठीक है, मतलब चाइना है वो अपने आप को एक सुपर पावर समझते हैं, किसी भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को नहीं मानते हैं। ओके, फिर देखिए आगे अगर बात करें तो हम इसके लिए क्या सजेशंस दे सकते हैं कि इसके लिए क्या क्या सजेशंस हो सकते हैं, सुझाव क्या दिए जा सकते हैं। सबसे पहले अगर बात करें तो new arbitration processes should be established, कुछ नई और मध्यस्थता वाली ऑर्गेनाइजेशन संस्थाएं एस्टेब्लिश की जानी चाहिए जिसकी वजह से और कुछ मीडिएशन करके और इस डिस्प्यूट को रिजॉल्व किया जा सके। फिर सेकंड देखें तो उनको जॉइंट डेवलपमेंट की जो जोन्स हैं वो अडॉप्ट करने चाहिए। जैसे हम बात करें कि कुछ जो कमर्शियल एक्टिविटीज़ है जो इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन से रिलेटेड हो या चाहे डिजास्टर रिलीफ हो या फिर काउंटर पायरेसी कंट्रोल हो, इसके अंदर जॉइंटली काम करना चाहिए, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखें तो उनको एक पीसफुल इन्वायरमेंट इस्टेब्लिश करना चाहिए कि शांति बनाए रखे और इस डिस्प्यूट को रिजोल्व किया जाना चाहिए और साथ में एक दूसरी कंट्रीज़ को और आपस में रेस्पेक्ट करना चाहिए। तो ये कुछ सजेशंस दिए जा सकते हैं। ओके, तो ये था South China Sea dispute. Okay, hope ये आपके समझ में आ गया होगा। अगर आपके अभी कुछ अगर डाउट्स रह जाते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए या फिर डिस्क्रिप्शन के अंदर टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है rohitash kumar नाम से, तो आप वहाँ पर भी और अपना जो डाउट है वो बता सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब इसके बाद नेक्स्ट है ONGC dispute. अब ये क्या है, एक छोटा सा डिस्प्यूट है कि ऑयल, ONGC फुल फॉर्म है oil and natural gas corporation. Okay, अब इसने इसका क्या काम है कि ये साउथ चाइना सी के अंदर और ऑयल और गैस को एक्सप्लोर करता है। कब से? 1988 से, 1988 से। ओके, 2011 के अंदर, 2011 के अंदर वियतनाम ने कुछ दो ऑयल ब्लॉक इस ONGC को अलॉट किए थे। किसके लिए? ऑयल एक्सप्लोर करने के लिए। ओके, किसने दिए थे? वियतनाम ने। ओके, कि ONGC को कहा था कि आप यहाँ पे ऑयल एक्सप्लोर, एक्सप्लोर कीजिए, लेकिन चाइना ने इस ऑयल एक्सप्लोरेशन को ऑब्स्ट्रक्ट किया, ठीक है, इसको रोक दिया था, जिसकी वजह से ये डिस्प्यूट अराइज हो गया था। ओके, तो ये था ONGC dispute. Okay, next देखिए अगला टॉपिक है हमारा Economic relations with China. अब देखिए चाइना के साथ हमारे आर्थिक संबंध कैसे हैं। आप चाहे तो इस पेज की स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अभी आपके सामने कर दिया है, देख लीजिए। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए कि जो बायलेटरल ट्रेड है इंडिया और चाइना के बीच में वो है 71 बिलियन डॉलर का, इकहत्तर बिलियन डॉलर का ये बायलेटरल ट्रेड है, जिसके अंदर अगर बात करें तो चाइना का जो एक्सपोर्ट है वो है 61 बिलियन डॉलर एंड इंडिया का जो एक्सपोर्ट है वो है 10 बिलियन डॉलर। इसका मतलब है हम कह सकते हैं कि जो इंडिया का ट्रेड डेफिसिट है वो है 51 बिलियन डॉलर का, इक्यावन बिलियन डॉलर का इंडिया का ट्रेड डेफिसिट है। अब इस यह जो डेफिसिट है इंडिया के लिए एक कंसर्न का मैटर है, एक चिंता का विषय है। क्यों? इसके पीछे कुछ रीजंस है कि इंडिया के लिए चिंता का कारण क्यों है। तो सबसे पहले अगर देखें तो ये जो ट्रेड है ये कम्प्लीटली चाइना की तरफ इंक्लाइंड है। सेकेंड चीज़ देखें तो जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो इससे इंक्रीज होगा, जिसकी वजह से जो बी ओ पी क्राइसिस है वो भी इंक्रीज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। B O P crisis, balance of payment crisis, जिसको हम डिटेल से डिस्कस करेंगे इंडियन इकोनॉमी के चैप्टर के अंदर। आप यहाँ पे एक बार सिर्फ नाम सुन लीजिए कि बी ओ पी की क्राइसिस है वो करंट अकाउंट डेफिसिट की वजह से इंक्रीज हो जाएगी। फिर से नेक्स्ट देखें तो इसकी वजह से फॉरेक्स रिजर्व और जो एक्सचेंज रेट है उसके ऊपर भी नेगेटिवली इफेक्ट पड़ता है, ओके, एडवर्सली इफेक्ट पड़ता है। नेक्स्ट देखें तो जो डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज़ है वो भी इससे इफेक्ट होगी, जिसकी वजह से इंडिया के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट है वो इंक्रीज होगा। फिर नेक्स्ट देखें तो चाइना क्या करती है कि जो अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस और जो पॉलिसीज़ है वो अडॉप्ट करती है, वो यूज़ करती है। फिर नेक्स्ट देखें तो चाइनीज़ प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है वो इतनी अच्छी नहीं है, जो कि एक नेशनल सिक्योरिटी के लिए चैलेंज है। जैसे अगर बात करें एग्जांपल के रूप में देखें तो टेलीकॉम इंडस्ट्रीज़ का अगर कोई प्रोडक्ट अगर कोई यूज़ कर रहा है अदर कंट्री, तो अगर उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है तो उसके अंदर जो डाटा है वो कभी भी और चोरी किया जा सकता है। तो एक नेशनल सिक्योरिटी के लिए ये एक चैलेंज है। तो इन ये कुछ रीजंस हैं कि इंडिया के लिए एक चिंता का विषय है। अब देखिए नेक्स्ट जो हम डिस्कस करेंगे वो ये है कि चाइना का एक्सपोर्ट इतना ज़्यादा क्यों है। हमने अभी डिस्कस किया है कि बायलेटरल ट्रेड है वो 71 बिलियन डॉलर का है और उसके अंदर 61 बिलियन डॉलर सिर्फ चाइना का है और 10 बिलियन डॉलर इंडिया का। तो ये फिर 61 बिलियन डॉलर हुआ कैसे, एक्सपोर्ट इंक्रीज कैसे है, ज़्यादा कैसे है? तो इसके पीछे भी कुछ वजह है। इनकी वस्तुएं हैं वो सस्ती है, गुड्स आर चीपर, ओके। तो इनके पीछे भी क्या कारण है वो देखिए। सबसे पहले अगर बात करें तो चाइना, अभी हमने डिस्कस किया कि अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस और जो पॉलिसीज़ है वो अडॉप्ट करती है। जैसे हम बात करें डंपिंग या फिर करेंसी डिवैल्यूएशन, वो अपने एक्सपोर्ट को इंक्रीज करने के लिए अपनी करेंसी को डिवैल्यूएट भी कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट देखें तो चाइना के अंदर लार्ज स्केल प्रोडक्शन किया जा किया जाता है, जिसकी वजह से जो पर पर प्रोडक्ट कॉस्ट है वो कम आती है। हाँ ठीक है, अगर प्रोडक्शन है वो लार्ज स्केल पे किया जाएगा तो एक पर प्रोडक्ट जो कॉस्ट होती है वो कम आती है। फिर नेक्स्ट देखें तो चाइना के अंदर जो इन्वायरमेंट और जो लेबर लॉज है वो बहुत फ्लेक्सिबल है और इंडिया के अंदर ये लॉज बहुत स्ट्रिक्ट है। ओके, तो इसकी वजह से भी यहाँ पे और जो इनके जो प्रोडक्ट्स हैं वो चीपर हैं। फिर नेक्स्ट देखें तो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो यहाँ की बहुत स्ट्रॉन्ग है, एनर्जी की नीड्स भी टाइम टू टाइम पूरी हो जाती है, ट्रांसपोर्टेशन भी अच्छी व्यवस्था है और जैसे स्ट्रक्चरल डिफिशियंसीज है वो बहुत कम है। ओके, अब नेक्स्ट देखिए, अब अगर बात करें तो कि इंडिया का जो एक्सपोर्ट है वो लो क्यों है। अभी हमने बात की कि चाइना का एक्सपोर्ट हाई क्यों है, अभी हम बात करेंगे कि इंडिया का जो एक्सपोर्ट है वो लो क्यों है। तो ये ठीक इसका उल्टा कर दीजिए। सबसे पहले अगर बात करें तो जो इंडिया की इकोनॉमी है उसके अंदर स्ट्रक्चरल डिफिशियंसीज है, जैसे एनर्जी की नीड्स पूरी नहीं हो, हो पाती, ट्रांसपोर्टेशन की भी व्यवस्था अच्छी नहीं है और जो रॉ मटेरियल्स है वो भी टाइम से नहीं मिल पाता है। ओके, फिर नेक्स्ट देखें तो इंडियन प्रोडक्ट्स है उनको सुफिशिएंट या फिर जिसको बोल सकते हैं इनफ मार्केट एक्सेस नहीं मिल पाता है। जैसे बासमती राइस का एग्जांपल हमारे सामने है कि जैसे यूएस के अंदर बासमती राइस को और बैन कर दिया था। ओके, फिर नेक्स्ट देखें तो आईटी प्रोडक्ट्स जो इंडिया के हैं वो उनको ज़्यादा प्रेफरेंस नहीं दी जाती है कि इनकी जो क्वालिटी है क्वांटिटी है वो अच्छी नहीं है। ठीक है, तो इंडिया के आईटी प्रोडक्ट्स को और प्रेफरेंस नहीं दी जाती, जिसकी वजह से भी इनका एक्सपोर्ट है वो कम है। तो ये कुछ रीजन्स हैं जिसकी वजह से इंडिया का जो एक्सपोर्ट है वो लो है। ओके, अब देखिए ये तो हमने डिस्कस कर लिए कारण, अब सॉल्यूशन देखते हैं कि इसके पीछे क्या सॉल्यूशन हो सकते हैं कि ये जो रिलेशंस है उनको कैसे कैसे अच्छा किया जा सकता है। तो सबसे पहले अगर बात करें तो इंडिया और चाइना के बीच में और स्ट्रेटेजिक इकोनॉमिक डायलॉग ऑर्गेनाइज किए जाते हैं 2011 से लगातार। ओके, कब से? 2011 से लेके लगातार स्ट्रेटेजिक इकोनॉमिक डायलॉग ऑर्गेनाइज किए जाते हैं। जो पांचवा फिफ्थ स्ट्रेटेजिक इकोनॉमिक डायलॉग था वो इंडिया के अंदर ऑर्गेनाइज किया गया था और इसके अंदर चाइना ने एश्योर किया था कि वो जो इंडिया का प्रोडक्ट्स है, इंडिया के जो प्रोडक्ट्स हैं उनको चाइनीज़ मार्केट के अंदर full access, enough access provide करवाएंगे, ये चाइना ने एश्योर किया था। ठीक है, फिर नेक्स्ट देखें तो चाइना का जो इन्वेस्टमेंट है उसको भी प्रमोट किया जा रहा है, जिसकी वजह से हमारा जो कैपिटल अकाउंट है वो इंक्रीज होगा, सरप्लस के अंदर आएगा, जिसकी वजह से और जो बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस है, बीओपी क्राइसिस है, वो मेंटेन होगी। फिर नेक्स्ट देखें तो जो नॉन ट्रेडिशनल एक्सपोर्ट्स है उसको प्रमोट किया जा रहा है। अब ये नॉन ट्रेडिशनल एक्सपोर्ट्स क्या होते हैं, जैसे बॉलीवुड, जैसे कोई भी मूवी रिलीज़ की जाती है बॉलीवुड की तो वो चाइनीज़ मार्केट के अंदर भी और रिलीज़ होती है, तो जिसकी वजह से क्या है ये जो नॉन ट्रेडिशनल एक्सपोर्ट्स है इसको भी इंक्रीज किया जा रहा है। ओके, तो ये था इंडिया चाइना रिलेशंस के बारे में हमने डिटेल से डिस्कस किया। होप ये वीडियोज़ आपको पसंद आए होंगे। अब इंडिया चाइना रिलेशंस के अंदर ये चार वीडियोज़ हो गए, आप इन चार को ढंग से देख लीजिए। अब जो नेक्स्ट हमारा टॉपिक आता है वो आता है चाइना के द्वारा चलाया जा रहा बी आर आई प्रोजेक्ट, ठीक है। तो बी आर आई प्रोजेक्ट के बारे में हम डिटेल से डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियोज़ आपको अच्छे लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और फ्यूचर में आने वाले वीडियोज़ के बारे में अगर आपको अपडेट रहना है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स।